आज अपना ब्लड कैम्प लगा है उसमें जस्टिस केहर ने इसका उद्गाटन किया और अभी इस वक्त जस्टिस सीक्री इसमें अपना ब्लड डोनेट कर हम उनसा ही बात करते हैं और आपने जसर खीक कहा कि किसी को कभी भी ज़रुत पढ़ सकती है हमारे जवानों को पढ़ सकती है जो हमारे लिए जान देते हैं और किसी हमारे अपने फैमिली के मेंबर्स को पढ़ सकती है किसी का अपरेशन होना उसको पढ़ सकती है और आजकल इसकी कीमत भी कितनी है काम नहीं हो सकता, इससे समाज सेवा नहीं हो सकते. सर आप लोग वैसे भी शोश्री थौशा सा कम एक्टिव होते हैं, लेकिन इस टाइप के काम जो कि बहुत ही प्रिश्यश होते हैं, उसको कर रहे हैं, ये तो समाज के लिए प्रेणा का स्टोव था उसके बारे में. देखें, मैं तो जब कॉलेज में था, लॉफ एकल्टि में स्टूडेंट्स, तब से देता आ रहा हूँ. मैं एक एक एन एसस होती है, नेश्रल सर्विस की इम, उसमें भी था, और मैं कोशिश कहलता हूँ हाँ साल दूँ. जैसे लोगों सोशल नहीं होते हैं, इसे समाज को मैसेज जाता है, और आपको हमेसा बेंच बैठे रहते हैं, और आज आपको अभी काम भी करना हुआ है, तो इस दोरान आपको क्या वीक्नेस क्योंकि आप लगातार ब्लट देते आ रहे हैं, अब कैसा आप फिल करते हैं, क्या मैसे हैं, कोई वीकनेस नहीं है, कोई कुछ नहीं है, जो एक हश्प्रुष्ट आदमी है, जो जिसकी सेहत अच्छी है, वो दे सकता है, इससे कोई काम पर कोई फरक्टनी पड़ता है, अब देखें, देखें, पंदा मिनिट बार जाके मैं कोट में बैटूंगा, और ह अगों में ब्लेट देने से कोई वीकनेस नहीं आते है, और हर साल खुद भी ब्लेट देते, तो समाज को यह सोचना चाहिए, और सभी को ब्लेट देना चाहिए, APN के लिए विवे कुमार सिंग, देली